नगर प्रशासन मंत्री केटीआर ने अधिकारियों को यह सुनिश्चित करने के निर्देश दिए हैं कि भारी बारिश के कारण शहरी क्षेत्रों में कोई जनहानि न हो। मंत्री ने प्रगति भवन के अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए समीक्षा की। राज्य में भारी बारिश के मद्देनजर हैदराबाद समेत कई अन्य शहरों के हालत की समीक्षा की गई। जीएचएमसी, जल मंडली व नगर विभाग के उच्च अधिकारियों से जानकारी मांगी गई है। केटीआर ने सुझाव दिया है कि हैदराबाद शहर के साथ साथ अन्य क्षेत्रों में भारी बारिश से प्रभावित क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करते हुए राहत उपायों को तेजी से आगे बढ़ाया जाना चाहिए। बारिश जारी रहने पर एहतियाती कदम उठाने के लिए अधिकारियों को अभी से तैयार रहने के निर्देश दिए गए हैं। मंत्री Koppula Eshwar society of SC Gurukul education institutions के सचिव रोनाल्ड रॉस ने अधिकारियों को संबंधित विधानसभा क्षेत्रों के लिए स्वीकृत गुरुकुलों को आवंटित स्थान पर स्थानांतरित करने के लिए उचित कदम उठाने का आदेश दिया। कहा जाता है कि समाज से जुड़े तैंतालीस गुरुकुल जहां आवंटित किए गए हैं, उसके अलावा अन्य क्षेत्रों में भी जारी है और सीएम केसीआर के आदेश के अनुसार उन्हें तुरंत उनके संबंधित क्षेत्रों में स्थानांतरित करने की व्यवस्था की जानी चाहिए। बुधवार को मंत्री कोप्पुला और समाज सचिव रोनाल्ड रॉस ने एससी गुरुकुलों से संबंधित विभिन्न मुद्दों पर अधिकारियों, आरसीवीओ और प्राचार्यों के साथ जूम बैठक की। मंत्री तलसानी श्रीनिवास यादव ने निर्देश दिया है कि निजी डायरियों को प्रोत्साहित करने के लिए पशुपालन विभाग और टीएसएलडीए को विजया तेलंगाना डायरी के विकास को और आगे ले जाने के लिए मिलकर काम करना चाहिए। सहकारी प्रबंधन संस्था राजेंद्र नगर में विभिन्न जिलों के विजया डायरी डीडी और प्रबंधकों के लिए एकीकृत डायरी विकास योजना पर एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस अवसर पर मंत्री ने मुख्य अतिथि के रूप में भाग लिया और कार्यशाला का उद्घाटन किया। तलसानी ने कहा है कि देश में कृषि के बाद परिवार डेयरी क्षेत्र में अपनी आजीविका चलाते हैं। इस औद्योगिक क्षेत्र के विकास के लिए सरकार इस पर निर्भर किसानों को हर प्रकार की सहायता प्रदान कर रही है। सभापति एमपी केके ने कहा है कि तेलंगाना में भारत की आज़ादी का जश्न पंद्रह दिनों तक मनाया जाएगा। अगले महीने की आठ से बाईस तारीख तक वज्रोत्सव होगा। उन्होंने कहा है कि सीएम केसीआर एचआईसीसी में वज्रोत्सव समारोह की शुरुआत करेंगे। हम करोड़ों राष्ट्रीय ध्वज फहराएंगे और रैलियां करेंगे। बताया जाता है कि ट्रैफिक सिग्नल के पास भी जनगण मन गाया जाएगा। बाईस अगस्त को एलबी स्टेडियम में सभा का आयोजन किया जाएगा। योजना है कि हर जिले से एक हजार लोग आएंगे।
रेतु बंधु के नाम पर सभी सब्सिडी रोकने पर केसीआर पर बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष और सांसद बंडी संजय ने जमकर आलोचना की। भाजपा प्रदेश कार्यालय में आयोजित विकास मोर्चा की प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक में बंडी संजय ने भाग लिया। केसीआर शेखी भगा रहे हैं कि वह किसानों के लिए कई कार्यक्रम कर रहे हैं। उन्होंने पूछा कि अगर वह कर्मचारियों को वेतन ठीक से भुगतान नहीं कर पा रहे हैं तो वे किसानों का समर्थन कैसे करेंगे। केसीआर झूठ बोलकर किसानों को भड़का रहे हैं कि केंद्र सरकार कृषि मोटरों के लिए मीटर लगाने जा रही है। महिला कांग्रेस के नेतृत्व में एर्रा मंजिल में नागरिक आपूर्ति भवन का घेराव किया गया। भाजपा केंद्र सरकार द्वारा आवश्यक वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि और जीएसटी करों के प्रतिशत में वृद्धि में विरोध में और महिला कांग्रेस अध्यक्ष सुनीता राव ने नागरिक आपूर्ति भवन का घेराव किया। इस मौके पर मुख्य मार्ग पर मोदी का पुतला दहन किया गया। सुनीता राव ने आलोचना की कि मोदी सरकार ने आम लोगों पर असहनीय बोझ डाला है और गरीब लोगों को नुकसान पहुंचा रही है। विरोध में उन्होंने केंद्र सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। भाजपा विधायक राजा सिंह ने तेलंगाना के मंत्री केटीआर की आलोचना की। उन्होंने कहा है कि केटीआर ने ट्वीट किया था कि अगर उन्होंने जीएसटी और बढ़ती कीमतों के बारे में बात करने की कोशिश की तो वे अपने सांसदों को संसद में निलंबित कर देंगे। केटीआर को इस तरह ट्वीट करने का अधिकार नहीं है। क्या आप बीती बातें भूल गए हैं? क्या आप सभी ने हमारे तीन बीजेपी विधायकों को पूरे विधानसभा सत्र के लिए निलंबित नहीं किया? क्या आप आज निलंबन के बारे में बात कर रहे हैं? तुम सब मिलकर लोगों को धोखा क्यों दे रहे हो? मालूम हो कि पैर की चोट के कारण घर में रह रहे केटीआर को मनोरंजन के लिए ओटीटी पर अच्छे शो का सुझाव देने के लिए कहा गया था। इसे लेकर विपक्षी नेता केसीआर की आलोचना कर रहे हैं। शिक्षक संघों ने शिक्षा निदेशक से शिक्षकों की समस्याओं के समाधान की मांग की है। शिक्षकों ने मांग की है कि 317 जीओ पीड़ितों के स्थानांतरण, पदोन्नति और अपील का समाधान किया जाना चाहिए। शिक्षक संघों ने नेताओं ने कहा है कि स्कूल अनुदान का आवंटन तत्काल किया जाए। टीपीटीएफ नेताओं ने शैक्षिक स्वयंसेवकों की नियुक्ति की। पुलिस ने इसे जघन्य कृत्य बताया है कि अगर वे अपनी समस्याओं की उपलब्धि के लिए लड़ रहे हैं तो उन्हें गिरफ्तार न किया जाए। शिक्षकों के आंदोलन से तनाव है। इसी के साथ पुलिस आंदोलनकारियों को गिरफ्तार कर थाने ले गई।
हैदराबाद में प्रवर्तन निदेशालय की तलाशी से हड़कंप मच गया है। ईडी ने शहर में एक साथ आठ जगहों पर छापा मारा। अधिकारियों ने कसिनो के स्थानीय एजेंट चिकोटी प्रवीण और माधव रेड्डी के घर की तलाशी ली। ईडी ने आईएस सदन में प्रवीण के आवास और बोयनपल्ली में माधव रेड्डी के घर पर छापेमारी की। चिकोटी प्रवीण और माधव रेड्डी पर भारत नेपाल सीमा पर कसिनो चलाने का आरोप है। इन दोनों ने जुआरियों को शमशाबाद हवाई अड्डे से पश्चिम बंगाल के बागडोगरा हवाई अड्डे के लिए विशेष उड़ानों में ले जाया गया। वहां से 10 से 13 जून तक नेपाल के होटल मेची क्राउन में एक कैसीनो कार्यक्रम आयोजित किया गया था। ईडी की जांच में पता चला कि उसने टॉलीवुड और बॉलीवुड डांसर्स के साथ डांस किया था। चिकोटी प्रवीण और उसकी पत्नी और बेटे से भी पूछताछ की जा रही है। दिल्ली से ईडी की विशेष टीम बोयनपल्ली में माधव रेड्डी के घर पर अधिकारियों से पूछताछ कर रही है। कई महत्वपूर्ण दस्तावेज जब्त किए गए, कई अहम सबूत जुटाए गए हैं। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की कई प्रमुख हस्तियों के इनसे संपर्क की बात का पता चला है। माधव रेड्डी द्वारा इस्तेमाल की गई कार पर विधायक का स्टिकर मिला था। यह मंत्री मल्ला रेड्डी से संबंधित विधायक का स्टिकर निकला। बोक्का भाग्यलक्ष्मी मधुसूदन रेड्डी पार्षद ने मुसाराम बाग ब्रिज बंद इलाकों का दौरा किया। जैसे ही उस्मान सागर और हिमायत सागर के द्वार उठाए जाते हैं, पानी मुसाराम बाग पुल के ऊपर से बह रहा है। नगर सेवक ने कहा है कि मेयर ने अपने पिछले दौरे में मुसाराम बाग पुल बनाने का वादा किया था, लेकिन अभी तक काम शुरू नहीं हुआ है। उन्होंने कहा है कि अगर पुल का निर्माण पूरा हो गया हो तो वाहनों का आवागमन नहीं रुकेगा। भाग्यलक्ष्मी ने मांग की कि पुल का निर्माण जल्द किया जाए। भाजपा विधायक इटेला राजेंद्र पर अभद्र टिप्पणी करने पर ओयू छात्र जेएसी नेता टीआरएस विधायक बालका सुमन और गुव्वला बालराजू से भड़क गए। सुमन और बालराजू द्वारा की गई टिप्पणियों पर नाराजगी व्यक्त करते हुए कहा है कि किसी समय इटेला तेरास के वरिष्ठ नेता रह चुके और उनके खिलाफ अभद्र टिप्पणी करना शोभा नहीं देता है। सोमाजीगुड़ा प्रेस क्लब में टीआरएस विधायकों की जमकर आलोचना की। उन्होंने कहा है कि हुजूराबाद उपचुनाव ने दिखाया कि इटेला राजेंद्र की ताकत क्या है। इटेला वह व्यक्ति है जिसने शुरू से ही तेलंगाना के लिए लड़ाई लड़ी। उन्होंने सवाल किया है कि तेलंगाना आंदोलन के दौरान केटीआर और कविता कहाँ थे। इटेला को एक नैतिक और ईमानदार नेता कहा जाता है तो तेलंगाना आंदोलन को राज्य स्तर तक ले गए। इटेला को एक नैतिक और ईमानदार नेता कहा जाता है जो तेलंगाना आंदोलन को राज्य स्तर तक ले गए। अखिल भारतीय बंजारा सेवा संघ ने मांग की है कि केंद्र सरकार एसटी आरक्षण पहेली को सुलझाए।
केंद्र के अध्यक्ष रामचंद्र नायक ने हैदराबाद मिंट कंपाउंड में अपने कार्यालय में कहा कि 2017 में तेलंगाना राज्य के गठन के बाद राज्य सरकार ने एसटी के लिए आरक्षण को 6 प्रतिशत से बढ़ाकर 10 प्रतिशत करने के लिए विधानसभा में एक प्रस्ताव पारित किया है। केंद्र सरकार ने कहा है कि बीसीई आरक्षण सुप्रीम कोर्ट में दायर मामले से संबंधित है और इसीलिए अदालत के फैसले तक आदिवासी आरक्षण को बढ़ावा संभव नहीं है। एसटी सांसद इस बात से नाराज थे कि इसे कई बार संसद में उठाया गया। तेलंगाना में सहायक मोटर वाहन निरीक्षक एएमवीआई के पदों को भरने के लिए अधिसूचना जारी की गई है। तेलंगाना राज्य लोक सेवा आयोग पीएससी ने घोषणा की है कि परिवहन विभाग के तहत कुल 113 एएमवीआई पद भरे जाएंगे। इन पदों के लिए आवेदन 5 अगस्त से 5 सितंबर तक स्वीकार किए जाएंगे। टीएसपीएएससी के सचिव ने खुलासा किया है कि टीएसपीएएससी वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन स्वीकार किए जाएंगे। उन्होंने कहा है कि उम्मीदवारों की योग्यता, अन्य पहलुओं और अधिसूचना का पूरा विवरण टीएसपीएएससी की वेबसाइट पर प्राप्त किया जा सकता है। गूगल ने भारत में स्ट्रीट व्यू सेवाओं को फिर से लॉन्च किया है। घरेलू टेक कंपनियों टेक महिंद्रा और जेनेसिस ने इन सेवाओं को उपलब्ध कराया है। इन सेवाओं को हैदराबाद समेत पहले 10 शहरों में लॉन्च किया गया है। गूगल ने इन सेवाओं को इस साल के अंत तक 50 शहरों में लॉन्च करने का फैसला किया है। इस संबंध में गूगल ने बुधवार को दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। पहले चरण में गूगल ने जानकारी दी कि इन सेवाओं को हैदराबाद के साथ साथ बैंगलोर, चेन्नई, दिल्ली, पुणे, नासिक, वडोदरा, अहमदाबाद और अमृतसर में उपलब्ध कराया गया है। गूगल ने कहा है कि इन शहरों में डेढ़ लाख किलोमीटर स्ट्रीट व्यू में कवर किया गया है। गूगल स्ट्रीट व्यू के माध्यम से एक सड़क को 360 डिग्री पेनोरमा शॉट्स में देखा जा सकता है। शहर में बारिश का सिलसिला भले ही थम गया हो, बढ़ती बाढ़ हैदराबाद के लोगों को परेशान कर रही है। विकाराबाद और रंगारेड्डी जिले में भारी बारिश के अलावा जुड़वा जलाशयों से छोड़े गए पानी से मूसी नदी खतरनाक तरीके से बह रही है। इनमें इसी का पानी शामिल होने से तटीय इलाके के लोग दहशत में है। मटमैले पानी से भर गया है। भारी बाढ़ के पानी के कारण आसपास के क्षेत्रों की कॉलोनियां जलमग्न हो गई। जब पुराना पुल में एक व्यक्ति पानी में डूब रहा था, मंगल हाथसी राजू पानी में कूदकर उसे बचा लिया। भारी बाढ़ के कारण पुराना पुल और जियागुड़ा के लोगों को खाने पीने और पीने के पानी की मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। बाढ़ से पुराना पुल शमशान घाट जलमग्न हो गया है, जिससे अंतिम संस्कार में बाधा उत्पन्न हो रही है। जियागुड़ा क्षेत्र में तालाबों की ओर जाने वाली सड़कों पर वाहनों के आवागमन को नियंत्रित कर लिया गया है।
प्रदेश में सनसनी फैलाने वाले जुबली हिल्स सामूहिक बलात्कार मामले के आरोपी को एक विधायक का बेटा है को हाईकोर्ट ने जमानत दे दी है। इससे पहले जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड ने मामले के अन्य चार नाबालिग आरोपियों को भी जमानत दे दी थी। दो बार पहले ही आरोपी की जमानत खारिज कर चुकी बोर्ड ने इस बार सशर्त जमानत दे दी है। इस मामले में पुलिस को सहयोग करने के अलावा उसे हर महीने हैदराबाद डीपीओ के सामने पेश होने का आदेश दिया गया था, लेकिन किशोर अदालत ने किन्हीं कारणों से विधायक के बेटे को जमानत देने से इनकार कर दिया है। उन्होंने हाईकोर्ट में अपील की। मामले की सुनवाई करने वाले हाईकोर्ट ने विधायक के बेटे को जमानत देने का आदेश दिया। नतीजा यह रहा कि छह में से पांच आरोपियों को जमानत तो मिल गई, लेकिन अदालत ने ए वन आरोपी सदुद्दीन को जमानत नहीं दी। तेलंगाना राज्य में कोरोना वायरस के मामलों की संख्या बढ़ती जा रही है। हाल तक रोजाना 800 से भी कम मामले दर्ज किए गए थे। हाल ही में यह संख्या पार हो गई है। पिछले 24 घंटों में छत्तीस हजार सात सौ चौंसठ लोगों का परीक्षण किया गया और आठ सौ बावन कोविड मामले सामने आए। 640 लोग जो पहले कोविड के सक्रिय मामले थे ठीक हो गए हैं। इसमें कहा गया है कि पिछले 24 घंटे में कोविड से कोई मौत नहीं हुई है। राज्य में अब तक मरने वालों की कुल संख्या 4111 है। बैडमिंटन स्टार पीवी सिंधु को एक और सम्मान मिला है। 2022 कॉमनवेल्थ गेम्स आज से इंग्लैंड के बर्मिंघम से शुरू होंगे। सिंधु को इस विशेष उद्घाटन समारोह में भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को थामकर पहली पंक्ति में चलने का शानदार अवसर मिला। सिंधु राष्ट्रमंडल खेलों में भाग लेने वाली भारतीय टीम की ध्वजवाहक होगी। भारतीय ओलंपिक संघ ने इसकी घोषणा की है। भारत के ध्वजवाहक नीरज चोपड़ा चोट के कारण इवेंट से हट गए। बैडमिंटन स्टार पीवी सिंधु को उद्घाटन समारोह में टीम इंडिया की ध्वजवाहक के रूप में चुना गया है।